Hello everyone, welcome to Quant Study. हम लोग अपनी क्लास फोर RECRUITMENT की GENERAL AWARENESS का पार्ट कवर कर रहे हैं, जिसमें मैं आपको INDIAN HISTORY अभी पढ़ा रही हूँ। अ, ये सेक्शन हमारा 40 मार्क्स का है और हम हर रोज़, अ, शाम के 4 बजे जीए की एक वीडियो आपके लिए अपलोड करते हैं, ताकि आपकी प्रिपरेशन रोज़ के रोज़ आपको कुछ नया मिले पढ़ने के लिए। ओके, INDIAN HISTORY के साथ साथ मैं आपको कैपिटल स्टेट भी करवा रही हूँ और ऑलरेडी मैं आपको इंडियन ज्योग्राफी कवर करवा चुकी हूँ। इसके अलावा SAMBHAV सर आपको, अ, ज्योग्राफी ऑफ जे एंड के और इंडियन का, अ, सॉरी स्पोर्ट्स कवर करवा चुके हैं और अभिषेक सर आपको हिस्ट्री ऑफ जे एंड के अभी करवा रहे हैं। अगर आपको ये सारी क्लासेस देखनी है तो आपको चैनल पर जाकर प्लेलिस्ट वाले ऑप्शन में जाना है और वहाँ पर आपको GENERAL AWARENESS की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, जहाँ पर आपको ये सारे लेक्चर्स अवेलेबल हैं और आप आराम से जाके इन्हें देख सकते हैं। लेक्चर स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब-, को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपने सोशल मीडिया हैंडल्स को फॉलो नहीं किया है तो मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में तीनों सोशल मीडिया हैंडल्स का लिंक है, जहां TELEGRAM पर हमारी डेली क्विजेज होती हैं, Facebook और इंस्टा पर हमारे चैनल की अपडेट्स आपको मिलती रहती हैं, ताकि जो भी हमारे चैनल पर हम न्यू इनिशिएटिव ले रहे हैं वो आपको अपडेट मिलती रहे। हम लोगों ने डिस्कस किया था पहले ही INDIAN HISTORY में कि ANCIENT HISTORY है, फिर मीडिवल हिस्ट्री है और फिर हमारी मॉडर्न हिस्ट्री आएगी। ओके, सो ANCIENT HISTORY हमारी अभी चल रही है, जिसमें, अ, हम अभी तक हमारा स्टोन एज कवर कर चुके हैं, जिसमें हमने पैलियोलिथिक एज पढ़ लिया है, जिसे हम ओल्ड स्टोन एज भी बोलते थे, मीजोलिथिक स्टेज जिसे हम मिडल स्टोन एज भी बोलते हैं, और नियोलिथिक एज जहाँ पर आपके फायर, व्हील, जो भी, अ, एडवांसमेंट हुई थी वो सब डिस्कवर हुआ था। And then came the chalcolithic age, जहाँ पर पहली बार मेटल का यूज़ हुआ था, जहाँ पर ब्रॉन्ज और कॉपर दोनों का यूज़ हुआ था। अगर आपको ये लेक्चर देखना हो तो लेक्चर 1 देख लीजिएगा ANCIENT इंडिया का, वहाँ पर आपको ये सब इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। आज हम लोग देखेंगे अपना वैदिक पीरियड। वैदिक पीरियड भी हमारा डिवाइडेड है दो मेजर पीरियड्स में, ऋग्वैदिक पीरियड और लेटर वैदिक पीरियड। अब स्टार्ट करते हैं एक स्टोरी से, जहां पर आपको पता चलेगा कि किस तरह से हमारा हिस्ट्री आगे बढ़ा। लास्ट जो हमने पढ़ा था वो हमने पढ़ा था कि अब, अ, क्या हुआ था, ह्यूमंस इवॉल्व हो रहे थे अपनी, अ, जो वो पहले क्या थे, वो हंटर गैदरर्स थे, है ना, फूड गैदरर्स थे और हंटर्स थे। वहाँ से आहिस्ता आहिस्ता वो एग्रीकल्चर की तरफ बढ़ रहे थे और वहीं से आपका, अ, स्टार्ट हो गया था। जैसे ही आपका हड़प्पन सिविलाइजेशन या फिर इंडस वैली सिविलाइजेशन, जो कि चालकोलिथिक पीरियड का बहुत ही मेजर पार्ट है, वो आहिस्ता आहिस्ता जब ख़त्म होना शुरू हुआ तो एक नया पीरियड हमारा स्टार्ट हो गया, ऋग्वैदिक पीरियड, जहाँ पर हमारे बाहर से कुछ लोग माइग्रेट होकर, मैंने पिछली क्लास में भी आपको बताया था कि आर्यंस जो थे, आर्यंस और द्रविडियंस जो थे वो हमारे माइग्रेंट्स थे। ऐसा माना जाता है कि वो माइग्रेंट्स थे, वो इंडिया के ओरिजिनली पार्ट नहीं थे, ठीक है। तो वो माइग्रेट होना शुरू हो गए। अब एक बात याद रखिएगा कि माइग्रेशन हुई यहाँ पर तो ऑब्वियसली कोई नए लोग आएंगे तो कुछ सेटलमेंट होगी, कुछ चेंजेस आएंगी प्रीवियस जो भी हमारी जो भी कल्चर्स चल रहे थे उसमें चेंजेस आएंगे। तो यही हुआ हिस्ट्री में भी। ऋग्वैदिक पीरियड में आते आते क्या हुआ, माइग्रेशन होगी आर्यंस की, आर्यंस आ गए तो आर्यंस आए तो आर्यंस का मेन ऑक्यूपेशन क्या था, पेस्टोरल। पेस्टोरल मीन्स कि अभी भी वो क्या करते थे, कैटल्स को ले लेके घूमते थे, वो एक जगह पे कहीं पे सेटल नहीं थे, ठीक है, क्योंकि वो नए आए हुए थे तो अभी सेटलमेंट्स तो वैसी हो नहीं सकती थी। तो छोटे छोटे क्लैंस बनना शुरू हो गए जिन्हें, या ट्राइब्स बनना शुरू हो गए जिन्हें हम जन बोलते थे, ओके। और उन क्लैंस को या उन ट्राइब्स को जो एडमिनिस्टर करते थे उन्हें हम राजन बोलते थे और जन हम ट्राइब को बोलते थे। यहाँ पे आपको बस ये याद रखना है कि ऋग्वैदिक पीरियड में ही एक दस राजन वॉर भी हुई थी जहाँ पे दस किंग्स जो थे वो आपस में लड़े थे, ओके। इसके अलावा इस time पर इंद्र नेचर को बहुत वर्शिप किया जाता था। मतलब कि इस time पर क्या था, लोगों को जो जो दिखता था ना सामने, जैसे एयर दिख रही है, वाटर दिख रहा है, रेन दिख रही है, तो इन सब को उन्होंने गॉड्स बना लिया और इन सब की पूजा करना वो शुरू हो गए, ओके। तो इसीलिए नेचर को, इंद्र को पूजा जाता था, ठीक है। और मैंने आपको बता दिया कि पेस्टोरल इनकी ऑक्यूपेशन थी, सेकेंडरी ऑक्यूपेशन क्या थी, एग्रीकल्चर। अभी एग्रीकल्चर इतना प्रेवलेंट नहीं था ऋग्वैदिक पीरियड में, ठीक है। अब यहाँ पर क्या था, यहाँ पर ऑक्यूपेशन के बेसिस पे वर्णास बनाए हुए थे। यहाँ पर कास्ट सिस्टम नहीं था अभी तक, क्या था, वर्णास बने हुए थे, जैसे कि ब्राह्मणा, क्षत्रिय और वैश्य। ब्राह्मण्स क्या थे, जो टीचिंग का काम करते थे वो ब्राह्मण्स कैटेगरी में चले गए। जो क्षत्रिय जो प्रोटेक्ट करते थे उन्हें क्षत्रिय बना दिया गया, और जो वैश्य थे वो क्या थे, वो बिजनेस वगैरह अपना संभालते थे, ठीक है। तो ये कुछ कैटेगरीज बना दी गई, कुछ वर्णास बना दी गई कि जो लोग ये काम करते हैं वो इस कैटेगरी में आते हैं, ओके। बट ऐसा नहीं था कि जैसे कोई फैमिली है वहाँ पर ब्राह्मण्स भी एग्जिस्ट कर सकते हैं, वैश्यास भी एग्जिस्ट कर सकते हैं और क्षत्रिय भी एग्जिस्ट कर सकते हैं। मतलब लोगों को अपॉर्चुनिटी थी कि वो क्या ऑक्यूपेशन चूज़ करना चाहते हैं, ठीक है। सो दैट मीन्स कि ये बहुत ही इक्वालिटी अभी भी थी यहाँ पर, ठीक है।
तो बट आहिस्ता आहिस्ता क्या हुआ कि यहाँ पर सब कुछ पॉजिटिव था, ठीक है। ऋग्वैदिक की जब भी आप बात करेंगे ना तो आपको हमेशा याद रखना है कि सब कुछ पॉजिटिव चीज़ें तो थी वो ऋग्वैदिक पीरियड में थी। बट जैसे जैसे हमारी हिस्ट्री आगे बढ़ती गई तो कुछ ना कुछ चेंजेस ऐसी आई जिसकी वजह से डिटीरियोरेट होती गई लोगों की ज़िंदगी। ओके, और जब लोग दुखी होना शुरू हो जाएंगे तो क्या होगा, कुछ नई चीज़ और इमर्ज कर जाएगी, राइट। तो लेटर वैदिक पीरियड आ गया जहाँ पर आयरन यूज़ होना स्टार्ट हो गया। तो आयरन कहाँ यूज़ हुआ था, लेटर वैदिक पीरियड में। अब आयरन आ गया तो क्या हुआ, एग्रीकल्चर जो था वो मेजर ऑक्यूपेशन बन गया, लोग सेटल होना शुरू हो गए, ठीक है। तो टाउन्स बनने लगे, सेटलमेंट्स होने लगी, एग्रीकल्चर जो था वो मेन ऑक्यूपेशन हो गया और वीट और राइस जो थे वो स्टेपल क्रॉप बन गए, ठीक है। इससे पहले ऋग्वैदिक में वो मिल्क, मिल्क प्रोडक्ट्स ये सभी उनके मेजर, जो आप बोल लो कि मेजर जो कंजम्पशन थी वो इन्हीं सब चीज़ की थी, ठीक है। पहले भी मैंने आपको बताया कि राजन थे, है ना, और ट्राइब्स को क्या बोला जाता था, जनास। बट उस time पर हेरिडिटी नहीं था कुछ भी, मतलब ज़रूरी नहीं है कि राजा का बेटा ही राजा बनेगा, ठीक है, ऋग्वैदिक पीरियड में। बट लेटर वैदिक में क्या हो गया, ये रिजिडिटी आना शुरू होगी, ये हेरिडिटी हो गया। मतलब अगर मेरे पापा राजा हैं और मैं एक लड़का हूँ तो मैं अब राजा उनके बाद बनूंगा, तो मतलब ये हेरिडिटी होना शुरू हो गया। और यहाँ पर ही मेजर सिक्सटीन महाजनपदास बन गए। पहले छोटे छोटे ट्राइब्स थे, अब उन ट्राइब्स को भी एडमिनिस्टर करने के लिए महाजनपदास बन गए। तो टोटल सिक्सटीन महाजनपदास लेटर वैदिक पीरियड में हमारे थे। पहले हमारा वर्णा सिस्टम था ऋग्वैदिक पीरियड में, यहाँ पर हमारा आहिस्ता आहिस्ता रिजिड कास्ट सिस्टम आना शुरू हो गया, जहाँ पर ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र चार कास्ट्स में डिवाइड कर दिया गया और हर एक को बोल दिया गया कि अगर आप इस कास्ट में जन्म लेते हैं तो आपको यही काम करना पड़ेगा। अगर क्षत्रिय की घर में कोई जन्म लेगा तो उस, उसकी कास्ट क्षत्रिय ही बन जाएगी। मैंने आपको बताया था ऋग्वैदिक में ऐसा कुछ भी नहीं था, ठीक है। तो इसकी वजह से क्या हुआ कि ब्राह्मण ने, अब जो क्षत्रिय थे क्योंकि वो प्रोटेक्टर थे तो वो किंग्स बनना शुरू हो गए। ब्राह्मण जो थे वो टीचर्स थे, तो उन्होंने क्या पकड़ लिया, उन्होंने जो टीचिंग्स थी वो चीज़ें पकड़ ली। वैश्यास तो अपने बिजनेस में ही मसरूफ़ थे और शूद्र जो थे वो सबसे ज़्यादा यहाँ पर, यहाँ इनके साथ डिस्क्रिमिनेशन शुरू हो गई, क्योंकि जो भी लोअर क्लास के काम थे वो सब शूद्र को ज़बरदस्ती करने पड़ गए थे। पहले क्या था, जो भी करता था कोई भी काम वो अपने मन से करता था, अब ऐसा नहीं था। अब जो भी काम थे वो मतलब ज़बरदस्ती करने पड़ गए क्योंकि वो उस फैमिली में जन्म ले रहे थे, ठीक है। तो ब्राह्मण्स, मैंने आपको बताया कि ब्राह्मण्स ने टीचिंग्स पकड़ ली तो उन्होंने क्या किया, बहुत टाइप के यज्ञ बना दिए, बहुत तरह के गॉड्स बना दिए, मतलब एन नंबर ऑफ गॉड्स जो हैं वो आपको लेटर वैदिक पीरियड में मिलेंगे, जिसमें से सबसे सुप्रीम गॉड इन्होंने किसे बना दिया, प्रजापति को, ठीक है। और क्योंकि लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो गए थे, अब वैश्य उनको ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता था क्योंकि वो क्या थे, बिजनेसमैन थे, तो वो अपने बिजनेस में ही ध्यान देते थे, उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता था कि क्या राजा है क्या नहीं है, ठीक है। ब्राह्मण्स उनको सबसे ज़्यादा पद्धति मिली हुई थी, तो ब्राह्मण्स तो मेजरली वो लोग थे जो ऑप्रेस कर रहे थे सबको, ठीक है। बट क्षत्रिय जो कास्ट थे ना, वो क्योंकि प्रोटेक्टर का कास्ट थी, तो वही सबसे ज़्यादा रिबेल किए इस रिजिड सिस्टम के अगेंस्ट, ओके। और वहाँ से निकल के आया बुद्धिज़्म और जैनिज़्म, ठीक है। अभी इसके बारे में भी हम लेटर ऑन पढ़ेंगे इसी वीडियो में, तो कि बुद्धिज़्म और जैनिज़्म क्यों निकल के आया। लोग क्या थे, शूद्रस जो थे वो बहुत परेशान थे, और क्षत्रिय क्षत्रिय जो थे वो भी परेशान थे इस रिजिड कास्ट सिस्टम से। तो क्षत्रिय ने रिबेल किया, शूद्र तो क्योंकि लोअर कास्ट थे वो रिबेल कर नहीं सकते थे, उनकी उनकी इतनी पावर ही नहीं थी, तो क्षत्रियाज ने रिबेल किया और उन, उनकी वजह से दो और रिलीजन निकल के आ गए जो कि थे बुद्धिज़्म और जैनिज़्म, ओके। इसको पढ़ने से पहले हम सबसे पहले अपने वेदास पढ़ लेते हैं, क्योंकि हम वैदिक जो पीरियड की बात कर रहे हैं, तो वैदिक पीरियड में हमारी चार वेदास निकल कर आई, which were Rigveda, Yajurveda, Samaveda and Atharvaveda, ठीक है। तो ऋग्वेद जो थी वो हमारी ऋग्वैदिक पीरियड में बनी थी, और बाकी ये जो तीन हैं ये हमारी लेटर वैदिक पीरियड में बनी, जब ब्राह्मणाज ने जो था टीचिंग्स को पूरी तरह से अपने अंडर कंट्रोल कर लिया था, उस time पर ये तीन जो वेदास थी वो बनकर आई थी। तो ऋग्वेदा इसलिए बोला जाता है अर्लीस्ट वेदा है, ठीक है। इसमें 1028 हिम्स है, मतलब जिसमें सारे गॉड्स की प्रेज की हुई है। Yajur Yajur is related to sacrifices, तो यजुर्वेद में यही बताया हुआ कि सैक्रिफाइसेस के लिए क्या रूल्स फॉलो करने हैं, मतलब मेजरली यहाँ पर यज्ञ वगैरह के बारे में बहुत बात की हुई है कि किस तरह की परेशानी के लिए आपको किस तरह का यज्ञ करना चाहिए। ये मैंने आपको बताया, ये सब लेटर वैदिक में ही आना शुरू हुआ था। सामवेद की, सामवेद में क्या था कि जो भी चीज़ें थी वो हमारी सॉन्ग्स की फॉर्म में, अगर आपको रामायण याद हो, अगर अभी लॉकडाउन के पीरियड में रामायण बहुत चली थी। तो रामायण अगर याद हो तो वाल्मीकि जी ने सामवेद के ज़रिए लव कुश को रामायण पूरी रटा दी थी। तो ये भी एक कल्चर था कि इंडियन म्यूज़िक के ज़रिए अपने वेदास को वो लर्न करवाते थे। तो सामवेद उससे रिलेटेड है। और अथर्ववेद जो है वो बेसिकली स्पेल्स, चार्म्स, मेडिसिन्स, मतलब जो भी चीज़ें आपको ठीक करने के लिए चाहिए, जो भी आपकी ज़िंदगी को सुधारने के लिए जो भी, या तो वो, अ, कुछ स्पेल्स हो गए, अ, या फिर कुछ मेडिसिन्स बनानी होगी, वो सब अथर्ववेद के अंदर आता है, ठीक है। इसके अलावा भी कुछ चीज़ें थी जो कि थी ब्राह्मणास, उपनिषद, अ, अरियान, आर्यन, सॉरी, अरियानकास, ठीक है, और एपिक्स जो कि थी रामायण और महाभारत। अब ब्राह्मणास को आप ऐसे मान लीजिए कि अगर वेद, अ, जो थे वो टेक्स्ट बुक्स थी तो ब्राह्मणास उनकी गाइड बुक्स थी। वहाँ पर, अ, तो मतलब क्या हुआ, ब्राह्मणास वाज अ बुक जिससे हम वेदों को अच्छे से समझ सकते हैं, ठीक है। अरियानकास जो थे, अरियनकास जो थे वो क्या थे, वो, अ, इन्हीं से रिलेटेड जो भी इनके रूल्स, रिचुअल्स, जो भी चीज़ें थी जो कि लोग समझ रहे थे उस time पे कि किस चीज़ को किस तरह से परफॉर्म करना है या जो भी, वो सब अरियनकाज में दिया हुआ है। और उपनिषद्स में क्या था, जो भी फिलॉसफी है लाइफ को लेकर और बाकी चीज़ों को लेकर, वो सारी फिलॉसफीज जो थी वो उपनिषद्स में, अ, लिखी गई है, ठीक है। तो रामायण जो है आपको पता है वो वाल्मीकि जी ने लिखी है और महाभारत जो है वो वेद व्यास ने लिखी है, ठीक है। तो अब हम देखते हैं अपना जो बुद्धिज़्म था हमारा वो किस तरह से इमर्ज हुआ। तो एक क्षत्रिय थे जिनका नाम था सिद्धार्था, उन्होंने बुद्धिज़्म का, के फाउंडर थे वो। वो लुम्बिनी में पैदा हुए थे जो कि था कपिलावस्तु में, ठीक है। 29 इयर्स की एज में उन, उन्होंने डिसाइड किया कि अब वो अपना घर छोड़ देंगे और सच्चाई की सर्च में निकल जाएंगे, ठीक है। Later on, uh, at the age of 40 उनकी डेथ हो गई थी कुशीनगर में। इन्होंने ही at the age of 35 इन्होंने, uh, एनलाइटनमेंट इनको मिली थी, uh, गया में, ठीक है, और जो कि है मगध में। ओके, इससे पहले मैंने आपको, uh, दो चीज़ें बतानी थी, सॉरी, अ, कि मैं आपको अभी बता रही हूँ। वैदिक लिटरेचर में दो चीज़ें हैं जो मेजरली बहुत इंपॉर्टेंट हैं और ये एग्ज़ाम में आती हैं। दो, अ, जो आप, अ, जो मंत्रास बोल लीजिए, एक सत्यमेव जयते जो हमारा इंडिया का मोटो है वो कौन सी उपनिषद से इंस्पायर्ड है? It is taken from, it is taken from Mundaka It is taken from Mundaka Upanishad. Okay, जो सत्यमेव जयते हमारा है वो किससे, अ, उठाया गया है? It is taken from Mundaka Upanishad. और अगर हम बात करें, अ, तमसोमा ज्योतिर्गमया की, ये भी आपको पता होगा, ये एक मंत्र है तमसोमा ज्योतिर्गमया। ये बहुत बारी, अ, अगर आप स्कूल में गए होंगे तो स्कूल में ये सिखाया जाता था हम सबको। तो it this, अ, Tamasoma Jyotirgamaya is taken from Brihad Aranyaka. Which one? Brihad Aranyaka. Okay, तो ये दो चीज़ें बहुत बारी एग्जाम्स में पूछी जाती हैं, तो I thought कि मैं आपको ये बता दूंगी। तो चलिए अपने बुद्धिज़्म पर चलते हैं। तो बुद्धिज़्म में अभी तक हमने पढ़ा कि एनलाइटनमेंट बुद्धा को कहाँ पर मिली थी, गया पर मिली थी at the age of 35। और फर्स्ट सेरमन उन्होंने सारनाथ में दिया था और इसे बोला गया था धर्म च-, अ, चर्पकर्तन, ठीक है, धर्म चर्पकर्तन, ठीक है। उसके बाद तीन पिलर्स जो हैं, तीन पिलर्स जो हैं बुद्धिज़्म के, जिन्हें कि त्रिरत्न भी बोला जाता है, वो है बुद्ध, धम्म और संघ। सबसे पहले अगर आपको बुद्धिज़्म को समझना है तो सबसे पहले आपको बुद्धा के बारे में पढ़ना पड़ेगा, फिर पढ़ना पड़ेगा उनके टीचिंग्स के बारे में, और उसके बाद जो भी ऑर्डर है बुद्धिस्ट मंक्स और नन्स का, जिन्हें संघ बोला जाता है, उनके बारे में भी आपको पढ़ना पड़ेगा। ओके, इसके साथ ही बुद्ध ने आपको, अ, अगर बुद्धिज़्म में हम देखें तो बुद्धा ने हमें चा-, फोर ग्रेट ट्रुथ्स के बारे में बताया है और एट फोल्ड पाथ के बारे में बताया है, जिससे हम ट्रुथ की, ट्रुथ को अटेन कर सकते हैं। ओके, बुद्धिज़्म की जो, अ, जितनी भी राइटिंग्स हैं वो किस में लिखी गई हैं? पाली लैंग्वेज में लिखी गई हैं। और ये, अ, इनकी जो बुक्स हैं या आप, अ, जो भी इनकी राइटिंग्स बोल लीजिए, उन्हें बोलते हैं त्रिपिटका, वो है विनया, सुता और अभिधम्मा। ओके, जब बुद्धा की डेथ हो गई उसके बाद जो भी बुद्धिस्ट मंक्स थे वो, अ, उन्होंने डिसाइड किया कि वो लोग किसी एक वेन्यू पे मिलेंगे और उसे बुद्धिस्ट काउंसिल बोला गया। तो ये फोर बुद्धिस्ट काउंसिल जो हैं ये एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। ये फोर, चार बार ऐसा हुआ कि बुद्धा की डेथ के बाद, अ, जो बुद्धिस्ट मंक्स थे वो मिले, ठीक है। तो पहली बार वो मिले थे राजगृह में, ठीक है। अ, जब वहाँ के राजा कौन थे उस time पे? अजात शत्रु। और जिन बुद्धिस्ट मंक ने इसे चेयर, अ, मतलब काउंसिल को चेयरमैनशिप दी थी, ही वॉज महाकश्यप। सेकंड, अ, और इस काउंसिल में क्या हुआ था? इस काउंसिल में हमारे जो, अ, हाँ, इस काउंसिल में क्या हुआ था कि जो हमारी बुद्धा की पहली दो टीचिंग्स थी विच इज़ विनया पिताका और सुता पिताका, ये दोनों इस काउंसिल में आ, हमारी डिसाइडेड हुई थी, ठीक है। फिर उसके बाद सेकंड जो हमारी काउंसिल थी वो हमारी आई थी कहाँ पर, वैशाली में, ठीक है। और ये इनको किया था चेयरमैनशिप किसने दी थी, सबा कामी ने। थर्ड जो हमारी थी वो अशोका। अशोका आपको पता है इन्होंने कितना ज़्यादा बुद्धिज़्म को सपोर्ट किया, कितना ज़्यादा प्रमोट किया। तो ये पाटलिपुत्र में हमारी थर्ड काउंसिल हुई थी और इस काउंसिल के दौरान त्रिपिटका जो कोड था वो पाली लैंग्वेज में जो तीसरा हमारा अभिधम्मा था वो भी आ गया था, ठीक है। और फोर्थ काउंसिल में जो कि कनिष्का के time पर हुई थी, इस time पर ये Kashmir में हुई थी, इस time पर क्या हुआ था, बुद्धिज़्म जो था वो दो मेजर सेक्ट्स में डिवाइड हो गया था, महायाना और हीनयाना। ओके, आई होप आपको समझ आ गया होगा। Let's move on to Jainism now. Jainism में हमारे टोटल 24 तीर्थंकर्स हैं, ठीक है। तीर्थंकर्स मतलब कि जिन्होंने जैनिज्म को प्रमोट किया है, सारे क्षत्रियस थे। मैंने आपको बोला क्षत्रियस ने ही इनिशिएटिव उठाया था अगेंस्ट जो भी कास्ट सिस्टम चल रहा था, और जो शूद्रास थे उन्होंने ही सबसे ज़्यादा इस रिलीजन, इन दोनों रिलीजन्स को फॉलो किया था, ठीक है। तो पहले जो हमारे थे तीर्थंकर वो थे ऋषभनाथ या फिर ऋषभ भी बोलते हैं इनको। लास्ट तीर्थंकर जिन्होंने जैनिज्म को बहुत ज़्यादा प्रमोट किया वो थे वर्धमान महावीर, ठीक है। उनका अर्लियर नाम वर्धमान था और बाद में उन्हें महावीरा बुलाना शुरू कर दिया। इनका एम्बलम था लॉइन। ये पैदा हुए थे कुंदाग्राम में जो कि वैशाली के पास है, और थर्टी की एज में इन्होंने अपना घर छोड़ दिया था और फोर्टी टू की एज में इनको एनलाइटनमेंट मिल गई और जैनिज्म में उसे बोला जाता है केवल जना, ठीक है। अब जैनिज्म में तीन रत्न थे, त्रि त्रिरत्न थे यहाँ पर भी, और उनको और उन्हीं के थ्रू बोलते थे कि एनलाइटनमेंट आपको मिल सकती है। लेटर ऑन क्या हुआ कि जैनिज्म भी दो सेक्ट्स में डिवाइड हो गया, जैसे बुद्धिज्म का भी मैंने आपको बताया वैसे जैनिज्म भी दो सेक्ट्स में डिवाइड हो गया, श्वेतांबर्स और दिगंबर्स, ठीक है। इनमें से एक जो थे वो तो आ, बिल्कुल ही आ, मतलब क्लोथलेस आप मान लीजिए, तो उसमें विश्वास करते थे, और दूसरे वाइट क्लोथ्स पहनते हैं जैसे हम सबको पता है, ठीक है। जैनिज्म की आगे बात करें तो इनकी भी दो काउंसिल्स हुई थी। फर्स्ट काउंसिल जो हुई थी वो पाटलिपुत्र में हुई थी और वहाँ पर क्या हुआ था, बारह अंगास का कंपाइलेशन हुआ था, ठीक है। और सेकंड काउंसिल जो थी वो वल्लभी में हुई थी और उसकी जो लीडरशिप थी वो किसने की थी, देवरी देववृद्धि गनी ने, ठीक है। देववृद्धि गनी ने इसकी लीडरशिप की थी।
तो यहाँ पे हमारा आज का लेक्चर ख़त्म होता है। मैं आपको इंडियन स्टेट्स और कैपिटल्स भी पढ़ा रही हूँ। अभी तक देखिए मैंने आपको 14 स्टेट्स कवर करवा दी हुई हैं। अगर आपको इनके बारे में पढ़ना होगा तो आपको पता है प्लेलिस्ट में जाकर आप पढ़ सकते हैं इनके बारे में। आज फिर हम दो नई स्टेट्स के बारे में पढ़ेंगे। पहली है मणिपुर। मणिपुर की कैपिटल है इम्फाल। मणिपुर को स्विट्ज़रलैंड ऑफ इंडिया भी बोला गया था, लॉर्ड इरविन ने बोला था इन्हें, और ज्वेल ऑफ इंडिया बोला था पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। यहाँ पे मेजर रिवर्स हैं बराक और मणिपुर। स्टेट एनिमल है संगाई, स्टेट बर्ड है नोंगीन, नोंगयीन, स्टेट फ्लावर है सोरोई लिली। रामसर साइट्स हैं यहाँ पे लोकटक लेक जो कि बिगेस्ट फ्रेश वाटर लेक भी है नॉर्थ ईस्ट की। नेशनल पार्क्स है यहाँ पे केबुल लमजाओ जो कि ओनली फ्लोटिंग नेशनल पार्क है वर्ल्ड का। फेस्टिवल्स हैं यहाँ पे दोल चतरा, दोल जतरा, योशांग और कुट फेस्टिवल। और डांसेस की अगर हम बात करें तो निंगोई और ढोलचोला जो है ये एग्जाम्स में आता है। ओके, अगर हम दूसरी स्टेट की बात करें तो वो है मेघालय, जिसकी कैपिटल है शिलोंग। इसे स्कॉटलैंड ऑफ द ईस्ट भी बोला जाता है। यहाँ का एक विलेज है मेलिनोंग विलेज जो कि एशिया का क्लीनेस्ट विलेज माना जाता है। यहाँ पर रिचेस्ट बोटानिकल गार्डन है एशिया के। लिविंग रूट ब्रिज भी यहाँ पर है जो कि टूरिज्म, बहुत सारे टूरिस्ट जो हैं वो सिर्फ इसी लिविंग रूट ब्रिज को देखने के लिए जाते हैं। और यहाँ पर हाईएस्ट रेनफॉल भी ऑब्जर्व किया जाता है दो सिटीज़ में, चिरापुंजी और मिन्स, मई स्वेनरम में। ठीक है, यहाँ के मेजर रिवर्स हैं सोमेश्वरी, स्टेट एनिमल है क्लाउडेड लेपर्ड, स्टेट बर्ड है हिल मायना, स्टेट ट्री है वाइट टीक, नेशनल पार्क है पल, बल फक, बल फकरम नेशनल पार्क और नौकरेक। नौकरेक तो बहुत ज़्यादा पूछा जाता है एग्जाम में। और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ की अगर मैं बात करूँ तो Siju, Baghmara, pitcher, pitcher plant wild life sanctuary, ये सब भी मेघालय में है। ओके, आज भी आपके लिए 5 क्वेश्चंस हैं जिनके जो आंसर्स हैं आपको या तो वीडियो में मिलेंगे या तो आपको ढूंढने पड़ेंगे, बट ये आंसर्स जो हैं वो आप बहुत आराम से ढूंढ पाएंगे। एंड मेक श्योर कि आप इनके आंसर्स मुझे कमेंट बॉक्स में भेजिए। ओके, और अगर कोई आपको क्वेरी भी है आज के लेक्चर से रिलेटेड वो भी आप कमेंट बॉक्स में भेज सकते हैं। थैंक यू सो मच। आप अच्छे से पढ़िए और अपने एग्ज़ाम के लिए अच्छे से प्रिपेयर करिए। Till then good bye, thank you.